चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ मेरा बनाए हुए कुछ Cartoon में से स्पेशल कुछ Cartoon को आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरा पहला Cartoon है इन दिनों मीडिया के बारे में। मीडिया जो रियलिटी और लॉजिक को छोड़ के सिर्फ टीआरपी के लिए काम करता है, उन मीडिया की मैं निंदा करता हूँ इस Cartoon के ज़रिए से। मीडिया जो रियलिटी और लॉजिक को छोड़ के सिर्फ टीआरपी की तरफ भाग रहा है और रियलिटी लॉजिक गिरगिरा रहा है कि दिखाओ, दुनिया को दिखाओ रियलिटी क्या है, लॉजिक क्या है। चलिए अगले Cartoon की तरफ। ये इन दिनों की हालत को लेके है, जहाँ पे चीज़ों का दाम इतना बढ़ गया है कि आम आदमी के लिए ये जीना मुश्किल हो गया है। उन लोगों का कपड़ा फट रहा है। सिर्फ गैस की दाम जो हज़ार रुपये बन गया है, जिसके कारण घर में चूल्हा जलाना भी मुश्किल हो रहा है। क्या खाए आदमी। चलिए अगले Cartoon की तरफ। यहाँ पे दिमाग और दिल के बीच में लड़ाई चल रहा है। ये हम लोगों के दिलों में होता है, दिमाग में भी होता है। कभी-कभी ऐसा परिस्थिति आ जाता है कि दिमाग और दिल सोच नहीं पाता है कौन ठीक है। इसके कारण पूरा शरीर बेबस हो जाता है इन दिनों के पास। कब तक ये ख़त्म होगा किसी को मालूम नहीं है। इसी के कारण राउंड कब तक ख़त्म होगा ये मालूम नहीं है और राउंड चल रहा है तो चलते ही जा रहा है। चलिए अगले Cartoon की तरफ। ये वो Cartoon है जब मानी के मागे ही थे, जो श्रीलंकन गाना था जो बहुत पॉपुलर हुआ, उसके धुन में हर एक गूंज रहा था। कोई डांस कर रहा है, कोई गुनगुना रहा है। इन्हीं के बीच में दुर्गा पूजा के वक्त दुर्गा माँ सोच में पड़ गई है कि ये क्या हालत हो गया है, कहाँ गया भारत का संस्कृति, कहाँ गया वो दिन। डर गया है, भाग रहा है। इसी के ऊपर ये Cartoon एक मजाकिया अंदाज में हम लोग देख रहे हैं। चलिए अगले Cartoon की तरफ। ये ओलंपिक का वो Cartoon है जहाँ पे दो भारतीय चोपड़ा और सुमित ने जेवलिन थ्रो के कारण सोना जीता था, उसी के ऊपर ये Cartoon है। मेरा अगला Cartoon है कोरोना की समय का, जब बच्चे लोग घर पे अटके हुए थे और पार्क में नहीं जा पा रहे थे, तो उन लोगों का भक्ति के कारण हम लोगों का सबका परित्राता श्री कृष्ण हम लोगों के बीच आया और कोरोना को ख़त्म किया। इसी के बारे में जन्माष्टमी के दिन में मैं ये Cartoon ड्रॉ किया था।
अगला Cartoon लेडीज़ फिंगर को लेके है, लेकिन ये लेडीज़ फिंगर रिप्रेजेंट कर रहा है लेडी के ऊपर। ये लेडीज़ फिंगर माँ जो बेटी को सजा रही है, ये इसका प्यार बाद में 20 साल के बाद वही मिल पा रहा है, वापस मिल पा रहा है। बेटी अपनी माँ को सजा रही है। इसमें जो प्यार दिख रहा है, ये प्यार ही ये Cartoon का मेन थीम है। अगला Cartoon है अफ़गानिस्तान का उस टाइम का, जब अफ़गानिस्तान से यूएस आर्मी चला गया और उसी के साथ अफ़गान का आर्मी वो भी डर में छुप गया, जिसके कारण अफ़गानिस्तान का जो माँ है, जो सोच में है कि उसकी बेटी अब आगे क्या उतना ही फ्रीडम उसको मिलेगी, इसमें वो सोच में पड़ गई है। उसकी जो बोरखा है, बोरखा का एक कपड़ा उसकी बेटी के ऊपर दे रही है, क्योंकि अगले दिनों में उसकी बेटी को भी ये ना हालत हो जाए कि बोरखे की अंदर कि उसकी बेटी सिमट जा रही है। मेरा अगला Cartoon है भारत की वर्तमान की युवा के ऊपर, जिसमें युवा लोग बुक को छोड़ के मोबाइल में इतना मशगूल हो गया है कि उसको पता ही नहीं चल रहा है कि सबसे इम्पोर्टेंट क्या है। वो बुक के ऊपर बैठ के मोबाइल में घुस गया है। लग रहा है पूरा दुनिया एक बोतल में है। ऐसा नहीं है, उसको पता भी नहीं चल रहा है कि वो कहाँ जा रहा है। इसी के कारण एक बोतल के अंदर मैं जुबा को ड्रॉ किया हूँ। ये दिख रहा है कि स्टाइल के बारे में उसको तो बहुत ख्याल है, लेकिन दुनियादारी के बारे में कुछ पता नहीं है। मेरा अगला Cartoon है उस बंगाली के लिए जो उस टाइम पे अफ़गानिस्तान से होके आया, वहाँ का हालत बयान करते वक्त बहुत अच्छा कुछ बोल रहा था जो अच्छा है, लेकिन क्यों वहाँ से वापस आ गया, क्यों नहीं जाना चाहता, ये खुल के नहीं बता रहा है। ये मैं इस Cartoon के ज़रिए से बयान कर रहा हूँ कि छोड़ के तो चले गए, बहुत मैच अभी भी बाकी है। ये मेरा एक पिक्चर है जिसमें मैं लाइन से गणपति बाप्पा को ड्रॉ किया हूँ। कैसा लगा बताइएगा। और ये मेरा लोगो है Cartoon वाला। तो आप लोगों का मेरा Cartoon कैसा लगा बताइएगा। मैं Cartoon गिग्स एनिमेशन का वीडियो, लाइव वीडियो कैसे बनाते हैं इसके बारे में वीडियो बनाऊंगा और अगले वीडियो में आपके पास कुछ नया लेके आऊँगा। चलिए फिर अगले वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगा। तब तक बाय बाय।